जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। तो दोस्तों, इंडिया द्वारा इंडिजीनियसली बनाया हुआ तेजस एयरक्राफ्ट अब पाकिस्तान के साथ साथ चाइना के लिए भी बड़ा टेंशन का कारण बन गया है। और चाइना के लिए तेजस एयरक्राफ्ट का असल टेंशन फिलहाल एक्सपोर्ट मार्केट में चाइनीज एयरक्राफ्टों की तुलना में तेजस का मजबूत होना है। आप सब लोगों को पता ही होगा कि चाइना छोटे छोटे देशों में जिनका बजट ज्यादा नहीं होता है, वहाँ पे अपने दोयम दर्जे का इक्विपमेंटों को बेच के काफी अच्छा रेवेन्यू कमा रहा है। ऐसे में भारत द्वारा जब से डिफेंस एक्सपोर्ट मार्केट में कदम रखा गया है और कम लागत में चाइना से बेटर इक्विपमेंट बनाया जा रहा है, तब से चाइना का टेंशन बढ़ा हुआ है और चाइना को इस बार झटका Argentina के तरफ से लगा। इवन दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि हाल ही में चाइना के द्वारा Argentina को कुछ जंग फाइटर बेचने के लिए तैयारी किया जा रहा था, लेकिन अब सुनने को ये आ रहा है कि Argentina के द्वारा चाइना के सामने जंग फाइटरों के कीमतों को कम करने का डिमांड रख दिया गया है और साथ में ये भी साफ कर दिया गया है कि अगर चाइना जंग फाइटरों के कीमतों को नहीं कमाता है तो Argentina इंडिया से तेजस एयरक्राफ्टों को खरीदने की तरफ भी आगे बढ़ सकता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि चाइना और Argentina के बीच में जंग फाइटर 17 को लेके ऐसा क्या हुआ जो अब Argentina इसे ना खरीद के तेजस खरीदने का धमकी दे रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, हाल ही में चाइना के एक बहुत बड़ा delegation Argentina के विजिट में था, जहां पे उनके द्वारा Argentina के अधिकारियों के साथ जंग फाइटरों के बिक्री को लेके एक बहुत बड़ा मीटिंग भी हुआ। मीटिंग के तहत चाइना के द्वारा Argentina के air force के लिए खरीदे जाने वाले फाइटर एयरक्राफ्ट के टेंडर को हासिल करने का प्रयास किया गया और ये भी सुनने को आया कि चाइना को इस दरमियान सक्सेस भी मिला। न्यूजों में यह भी बताया जा रहा था कि चाइना और Argentina के बीच में फिलहाल एयरक्राफ्टों के डील के ऊपर हस्ताक्षर होना ही बाकी है और बाकी के सभी काम लगभग समाप्त हो चुका है। पर दोस्तों, अब बताया जा रहा है कि Argentina के द्वारा आखिरी वक्त अपने सोच को बदल लिया गया। डिफेंस व्यू नामक एक वेबसाइट के रिपोर्ट के मुताबिक Argentina के द्वारा अब चाइना के सामने इन जंग फाइटर के प्राइस को कम करने का प्रस्ताव रख दिया गया है और खाली प्राइस कम करने को लेके Argentina नहीं अड़ा हुआ है, बल्कि Argentina का ये भी कहना है कि अगर चाइना के द्वारा जंग फाइटर के प्राइस नहीं कम किया जाता है तो Argentina द्वारा अन्य ऑप्शनों के तहत भी आगे बढ़ा जा सकता है, खास करके इंडिया के तेजस एयरक्राफ्टों को लेके। और दोस्तों, अब ऐसा लग रहा है कि आखिरकार Argentina के तरफ से चाइना के जंग फाइटरों के डिसएडवांटेज के बारे में एहसास हो चुका है। डिफेंस व्यू के रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया है कि चाइना और Argentina के बीच में करीबन 12 JF-17 एयरक्राफ्टों को लेके चर्चा हो रहा था और आखिरकार Argentina के द्वारा एयरक्राफ्टों के प्राइस को लेके अपने डिसीजन बदल दिया गया है और Argentina के तरफ से अब चाइना के सामने एयरक्राफ्टों के प्राइस को कम करने का प्रस्ताव रखा गया है। और Argentina का मानना यह है कि 50 मिलियन डॉलर पर यूनिट के प्राइस में JF-17 कोई बेहतरीन प्लेटफॉर्म नहीं है, बल्कि ये पैसे का बर्बादी है। इवन दोस्तों, अगर Argentina के द्वारा चाइना के साथ एयरक्राफ्टों को लेके बातचीत शुरू किया गया है तो यहाँ पे चाइनीज एयरक्राफ्टों के खासियतों के वजह से Argentina आगे नहीं बढ़ा, बल्कि Argentina के सामने कोई और दूसरा ऑप्शन ना होने के वजह से ही Argentina आगे बढ़ा था। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि 1982 में जब यूनाइटेड किंगडम और Argentina के बीच में फॉकलैंड आइलैंड को लेके लड़ाई हुआ था तो उसके बाद से ही यूनाइटेड किंगडम के तरफ से Argentina के ऊपर हथियारों को लेकर प्रतिबंध लगाया गया। इवन खाली यूनाइटेड किंगडम नहीं बल्कि यूरोप के कई सारे देश यूनाइटेड किंगडम के एलाई देशों के द्वारा भी यूनाइटेड किंगडम का समर्थन किया गया और एक तरीके से Argentina के ऊपर हथियारों को लेकर प्रतिबंध लगाया गया। 1982 से लगा हुआ इस प्रतिबंध के वजह से Argentina के air force का सिचुएशन काफी बिगड़ चुका है और अब Argentina को इमरजेंसी बेसिस में फाइटर एयरक्राफ्टों का आवश्यकता है जो Argentina के इन मुश्किलों को दूर कर सके। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि Argentina के द्वारा बीते कई सालों से हथियारों को परचेस करने का कई सारा प्लान बनाया गया, लेकिन हर तरीके के प्लान के ऊपर यूनाइटेड किंगडम के द्वारा पानी फेर दिया जाता है। इवन Argentina यूरोप के देश इवन फ्रांस से भी एयरक्राफ्टों को परचेस करने के तरफ आगे बढ़ा था, लेकिन ब्रिटेन के वजह से इन देशों के द्वारा भी Argentina के प्रस्ताव को रिफ्यूज कर दिया गया था। आखिरकार Argentina के द्वारा नया ऑप्शनों को तलाशते हुए साउथ कोरिया के एफ ए फिफ्टी फाइटर एयरक्राफ्टों को चुना गया, लेकिन इसमें भी तब मुश्किलों का सामना करना पड़ा जब Argentina को पता चला कि इन एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इजेक्शन सीट असल में यूनाइटेड किंगडम बेस्ड एक कंपनी के द्वारा निर्माण किया जाता है और यूनाइटेड किंगडम की तरफ से इसी बात का इस्तेमाल करते हुए एफ ए फिफ्टी के सेल के ऊपर भी प्रतिबंध लगा दिया गया और दोस्तों इसके बाद ही China को Argentina के अंदर अपने फाइटर एयरक्राफ्टों को बेचने का मौका मिला। दोस्तों, China के द्वारा एफ ए फिफ्टी के डील रद्द होने के तुरंत बाद ही अपने ऑफर को लेकर Argentina पहुंचा गया और Argentina को जैसे तैसे एयरक्राफ्टों को खरीदने पे मनाया गया। इवन Argentina के सामने कोई दूसरा ऑप्शन ना होने के वजह से ही Argentina के द्वारा China के फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने के लिए एक बार सोच विचार तो किया गया था, लेकिन अब Argentina समझ रहा है कि इन एयरक्राफ्टों के एडवांटेज कितना है और डिसएडवांटेज कितना है। दोस्तों, China की तरफ से Argentina के सामने जंग फाइटर 17 के ब्लॉक 3 वर्जनों को पेश किया गया और इसका कीमत भी करीब करीब 50 मिलियन डॉलर रखा गया, जो कि एयरक्राफ्टों के फीचर के साथ मैच नहीं करता है और इस तरीके के एयरक्राफ्टों के लिए ये काफी ज्यादा कीमत है। इवन अगर जंग फाइटर को देखा जाए तो ये दुनिया के सबसे घटिया तरीन फाइटरों में से एक है जिसे लेके पाकिस्तान भी भुगत रहा है। दोस्तों, जंग फाइटर 17 के ब्लॉक 3 वर्जन को लेके Chinese media का ये भी कहना है कि ये पहले के दो ब्लॉक मतलब ब्लॉक 1 और ब्लॉक 2 के तुलना में ज्यादा आधुनिक है और इसमें खाली नया active electronical scan array radar नहीं लगाया गया है, बल्कि Chinese media के मुताबिक ये जो एयरक्राफ्ट है ये डिटेक्शन और टारगेटिंग कैपेबिलिटी को भी मजबूत किया है। China के द्वारा जंग फाइटर के थर्ड नंबर वर्जन मतलब ब्लॉक 3 में एक नया active electronical scan array radar को लगाया गया है और Chinese media का ये भी कहना है कि ये एक साथ 6 टारगेटों को डिटेक्ट कर सकता है और वो भी करीबन 170 किलोमीटर के रेंज में। Chinese media का ये भी कहना है कि ये जो नया एयरक्राफ्ट है इसमें China के तरफ से भविष्य में रशियन निर्मित आर डी नाइन्टी थ्री एम ए इंजनों को भी रिप्लेस किया जाएगा और इसमें एक नया इफेक्टिव इंजन को लगाया जाएगा जो थ्रस्ट के मामले में पहले के इंजन के मुकाबले में अधिक होगा तो वहीं पे फ्यूल एफिशिएंट भी होगा। इवन इंजनों के साथ साथ एयरक्राफ्टों के एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए China के द्वारा इसमें इस्तेमाल होने वाले एवियोनिक्स और फ्यूल टैंक के डिजाइन को भी चेंज करने का बात कहा जा रहा है। China का ये भी कहना है कि जंग फाइटर के ब्लॉक 3 वर्जन में जे ट्वेंटी में इस्तेमाल होने वाले पी एल टेन मिसाइलों को भी लगाया जाएगा, जो चाइना द्वारा अपने जे टेन एयरक्राफ्टों में भी इस्तेमाल किया जाता है। और इन्हीं बातों का ज़िक्र करते हुए Chinese media का ये भी दावा है कि 50 मिलियन डॉलर इसके लिए कोई भी ज़्यादा कीमत नहीं है और Argentina को 50 मिलियन डॉलर खर्चा करके इन फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहिए। पर दोस्तों, दावा करना और उसमें सच्चाई होना दोनों ही अलग अलग विषय है और चाइना के द्वारा जिस तरीके का दावा किया जाता है उसमें सच्चाई का संभावना काफ़ी कम होता है। एग्ज़ाम्पल के रूप में चाइना के विंगलोंग टू ड्रोनों को ही देख ले। जिन्हीं देशों के द्वारा इन ड्रोनों को खरीदा गया, वो सब अब पछता रहे हैं। एग्ज़ाम्पल में आप ईरान और यूनाइटेड अरब अमीरात को देख सकते हैं। चाइना के द्वारा खरीदा हुआ ड्रोन ज़्यादातर देशों के द्वारा अब इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है। इवन जो देश इसका इस्तेमाल कर रहा है, वो ड्रोन एक के बाद एक क्रैश हो रहा है। ऐसे में चाइनीज़ प्रोडक्टों के ऊपर तो सवाल उठना लाजमी है। ऊपर से अगर जंग फाइटर को तेजस एयरक्राफ्टों के साथ कंपेयर किया जाए तो आपको पता चलेगा कि तेजस एयरक्राफ्ट इन जंग फाइटरों की तुलना में काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन और काफ़ी आधुनिक है। Tejas mark one A aircraft असल में दुनिया के लाइट वेट कैटेगरी में सबसे बेस्ट एयरक्राफ्टों में से एक है, जो कि हवा से हवा में रिफ्यूल कर सकते हैं और साथ में इसका फ्यूल एफिशिएंसी और beyond visual range air to air capability इन एयरक्राफ्टों को अन्य एयरक्राफ्टों के तुलना में काफ़ी बेटर बनाता है। दोस्तों, तेजस एयरक्राफ्ट में G S H twenty three millimetre के ट्विन बैरल गन का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा इसमें एडवांस एवियोनिक्स और हेलमेट माउंटिंग डिस्प्ले जैसे इक्विपमेंटों का भी इस्तेमाल किया गया है। और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों का सबसे बेहतरीन बात यह है कि इंडिया द्वारा इसे ऐसे डिज़ाइन किया गया है कि इसमें रशियन, इजरायली, यूरोपियन और इंडियन हर तरीके के मिसाइलों का इस्तेमाल किया जा सकता है। तेजस एयरक्राफ्ट में इसराइल के द्वारा निर्मित ELTA two zero five two active electronical scan array radar का इस्तेमाल किया गया है और दोस्तों, ये रडार एक साथ 64 टारगेटों को लॉन्ग रेंज में ट्रैक कर सकता है, जो जंग फाइटरों के तुलना में कई गुना ज़्यादा है। ऊपर से एक से अधिक टारगेटों को एक साथ एंगेज करने का भी क्षमता इन रडारों के पास है, जबकि अगर तेजस में इस्तेमाल होने वाले रडार का रेंज को ही देखा जाए तो ये जंग फाइटर के रेंज की तुलना में करीबन दुगना मतलब करीब करीब 300 किलोमीटर के आसपास है। इसके अलावा तेजस एयरक्राफ्टों में एडवांस ऑटो पायलट कैपेबिलिटी को भी ऐड किया गया है, जो एयरक्राफ्टों को ऑटो लेवल कर सकता है। मतलब अगर पायलट किसी कारण से संतुलन संभाल ना पाए तो एयरक्राफ्ट अपने आप ही अपने आप को लेवल कर सकेगा। दूसरी तरफ़ इसमें सेफ़ ऑल्टीट्यूड रिकवरी का भी सिस्टम ऐड किया गया है, जो कि ऑटोमेटिकली एयरक्राफ्ट को पुल ऑफ़ कर सकता है अगर एयरक्राफ्ट किन्हीं कारणों की वजह से ज़मीन के काफ़ी नज़दीक आ गया तो। इसके अलावा एयरक्राफ्टों में ऑटो नेविगेशन मोड भी है, जबकि एयरक्राफ्टों को इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम और टैक्टिकल एयर नेविगेशन सिस्टम भी लगाया गया है, जिससे क्रिटिकल समय में एयरक्राफ्टों के पायलटों के द्वारा हथियारों के ऊपर अपने ध्यान को ज़्यादा दिया जा सकता है, ना कि एयरक्राफ्टों के कंट्रोल के ऊपर। जबकि Argentina के जो मेन ज़रूरत है मतलब एयरक्राफ्टों की कीमत, उसे भी अगर कंपेयर किया जाए तो आपको पता चलेगा कि हाल ही में इंडिया के द्वारा जो 83 तेजस एयरक्राफ्टों का ऑर्डर प्लेस किया गया है, उनमें फाइटर एयरक्राफ्टों का कीमत 309 करोड़ रुपया और ट्रेनर एयरक्राफ्टों का कीमत सिर्फ़ 280 करोड़ रुपया है। मतलब एक तेजस एयरक्राफ्ट के फाइटर एयरक्राफ्टों का कीमत करीबन 42 मिलियन डॉलर के आसपास होगा। मतलब जंग फाइटर से सस्ता और जंग फाइटर से कई गुना बेहतर एयरक्राफ्ट Argentina को तेजस एयरक्राफ्ट के रूप में मिल सकता है। पर दोस्तों, यहाँ पे अभी तक भारत के द्वारा ऐसा कोई भी ऑफ़र के बारे में कोई घोषणा नहीं किया गया और ना ही Argentina की तरफ़ से ऑफिशियली ऐसा कोई जानकारी दिया गया है। फ़िलहाल ये मीडिया में इन बातों को चर्चा किया जा रहा है, लेकिन इन बातों के बारे में हमें तभी परफेक्टली पता चलेगा जब दोनों देशों के किसी उच्च अधिकारी के द्वारा इसे लेके कोई बयान दिया जाता है। पर तेजस एयरक्राफ्टों में भी एक मुश्किल ये है कि इसमें भी जो मार्टिन बेकर है उसका ही निर्मित इजेक्शन सीटों का इस्तेमाल किया जाता है, जो बेसिकली एक यूरोप ओरिजिन कंपनी है और ब्रिटेन का भी काफ़ी दबदबा इस कंपनी के ऊपर है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।